फ्रेंड्स, आज जो मैं बताने जा रही हूँ इसकी ज़रूरत हर घर में होती है, तो देर ना करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसकी लंबाई चौड़ाई आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। एक एक इंच सारे साइड से लेते हुए कर्व करना है और ये ढाई इंच लेना है। पेपर में दो पेपर इसका कट कर लीजिएगा इस तरह से, दोनों का दो दो पीस कट कर लीजिएगा। पेपर एक एक पीस कट करना है। सभी मैंने कैनवास अटैच कर दिया है। ऊपर भी स्टिच करना है और साइड साइड से टॉप स्टिच करना है दोनों में। दोनों का सेंटर मिलाते हुए लाइन ड्रॉ कर लेना है ताकि इक्वल रहे। उसके बाद ऊपर में डोरी का जितना विड्थ है उतना छोड़ना है, हाफ इंच छोड़ना है और दोनों साइड से स्टिच कर देना है। स्क्रीन पर आपको दिख रही होगी। कैंची की हेल्प से डोरी को आप निकाल लीजिए। ये बहुत आसान तरीका है डोरी को निकालने का। इसे मोती अटैच करके नॉट कर दीजिए। मैं स्नैप बटन लगा रही हूँ, आप चाहें तो इसमें वेलक्रो भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए बनकर तैयार हो गया है ना, बहुत आसान तरीका बनाने का। आप लोग इससे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए देर ना करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसकी लंबाई चौड़ाई आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी। एक एक इंच लेते हुए ऊपर साइड से सिर्फ कर्व करना है, नीचे से नहीं करना है। इस तरह से पेपर की कटिंग कर लेनी है।
फैब्रिक भी इसके हिसाब से कट कर लेना है। दो लाइनिंग वाले पीस, दो मेन फैब्रिक का, और ये डोरी में ऊपर में कवर करने के लिए है। मैं डोरी में फैब्रिक अटैच करना नहीं बता रही हूँ, मैंने अपने पुराने वीडियो में बताया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिए। इसमें भी मैं स्नैप बटन लगा रही हूँ, आप इसमें भी वेलक्रो लगा सकते हैं। है ना, बहुत आसान तरीका। आई होप आपको मेरी ये छोटी सी कोशिश बहुत अच्छी लगी होगी। अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए।